हेलो बच्चों, आज CLASS IX Maths का सेकेंड चैप्टर जो कि हम डिस्कस कर रहे थे उसमें कुछ Algebric Identities के बारे में बात करने जा रहे हैं। बीजगणितीय सर्वसमिकाएं या यूं कहिए सिंपल भाषा में फार्मूले, कुछ फार्मूले जिनको हम डायरेक्ट इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, तो हम कुछ फार्मूले लिखते हैं पहले, उन्हें आप समझ लें, उन्हें बार-बार यूज करना पड़ेगा। ठीक है, इसलिए हम इन फार्मूलों को लिख देते हैं, आप एक बार नोट कर लीजिएगा क्योंकि बाद में रब करना पड़ेगा। तो पहला फार्मूला मैं यहां यूज करूंगा x plus y to the whole square. इसको लिखेंगे x square plus y square plus two x y. Books में जरा ये बीच में लिखा होता है, उसमें लिखा होता है x square plus two x y plus y square, बात बराबर है, दोनों को आप लिख सकते हैं। दूसरा फार्मूला है x minus y to the whole square, यह आएगा x square plus y square minus two x y. देखो आइडेंटिटीज क्यों कहा गया, इनको सर्वसमिकाएं क्यों कहा गया। देखिए x और y की जगह कोई भी वैल्यू हो सकती है, वन टू हो सकता है, फोर फाइव हो सकता है, ए बी हो सकता है, वैल्यू यही आएगी बार बार। यानी अगर x की जगह वन आ जाए, y की जगह टू आ जाए, तो वन प्लस टू यानी कि थ्री का स्क्वायर नाइन आएगा, और यहां भी x को वन और y को टू रखेंगे तब भी नाइन आएगा। यानी ये x और y की हर वैल्यू के लिए सही है। जब कोई चीज हर वैल्यू के लिए सही होती है तो उसको सर्वसमिकाएं कहा जाता है, आइडेंटिटीज कहा जाता है। और अगर कुछ वैल्यूज के लिए सही हो, मतलब वन रखने पर सही आए और टू रखने पर गलत हो जाए, तो कुछ वैल्यू पे सही होगा तो उसको समीकरण कह देंगे, इक्वेशन कह देंगे। ठीक है, इक्वेशन ये भी है, लेकिन इसको आइडेंटिटी इसलिए कहा गया कि this is true for all the values of x and y. दूसरा फार्मूला है, अगला है, अगर कहीं x square minus y square हो तो एक ब्रैकेट में x प्लस वाई लिखा जाएगा, एक में x माइनस वाई लिखा जाएगा। अगर ऐसा है तो ऐसा भी लिख सकते हैं, ध्यान रखिएगा, मतलब ऐसा है तो ये लिखेंगे और ऐसा है तो इसका उल्टा भी सही है। अगला फार्मूला है कि मान लिया एक ब्रैकेट में x प्लस ए हो और एक में x प्लस बी हो, तो इसको लिखेंगे x square plus a plus b into x plus a b. ये ध्यान रखिए कि ए बी के साइन बदल सकते हैं, ये माइनस में हो सकता है, वो कंसीडर यही किया जाएगा। इसके बाद अगला फार्मूला है कि अगर x plus y plus z to the whole square हो तो इसको लिखेंगे x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x. यानी पहला x है, फिर y है, फिर z है, यहां वैल्यू रख देंगे। अगर किसी का साइन बदल जाएगा तो यहां माइनस लगा देंगे और यहां उसकी जगह माइनस रख देंगे। Formula will be the same. ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट फार्मूला है कि अगर x plus y to power three लिखा हो, x plus y whole cube, तो this formula is x cube plus y cube plus three x y in bracket x plus y. Next formula, अगर यहां माइनस लिखा हो x minus y whole cube, तो आएगा x cube minus y cube minus three x y in bracket x minus y. और next formula, that is eighth formula I am writing, कि अगर लिखा हो x cube plus y cube plus z cube minus three x y z is equal to, एक ब्रैकेट में x plus y plus z आएगा, एक में आएगा x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. तो ये आठ फार्मूले हमने लिखे। फार्मूले तो बहुत सारे अलजेब्रा में है, अलजेब्रा तो फार्मूलों की खान है, लेकिन फिलहाल ये आठ लिखे गए हैं, इन्हें आप नोट कर लें। जब एक्सरसाइज शुरू करें तो ये फार्मूले सामने होने चाहिए। अब अगर हम ये सामने लिखा रहने देंगे तो हम क्वेश्चन कहाँ नोट करेंगे, मेरी मजबूरी है, इसलिए इन्हें आप नोट कर लीजिए पहले, ठीक है। हर क्वेश्चन में पहले फार्मूला लिखेंगे कि वी नो दैट कि ऐसा होता है, और इसके बाद वो क्वेश्चन उसकी जगह वैल्यू रख देंगे, तब आप क्वेश्चन लगाएंगे। ये ध्यान रखिएगा, पहले फार्मूला लिखा जाएगा, ठीक है। अब आते हैं एक्सरसाइज शायद 2.5 है, एक मिनट, हाँ एक्सरसाइज 2.5 का पहला क्वेश्चन देखिए। एक्सरसाइज है NCERT की 2.5, फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। लिखा है using, use suitable identities to find the following product. उपर्युक्त, उपयुक्त सर्वसमिका का प्रयोग करके निम्नलिखित गुणनफल ज्ञात कीजिए। देखिए पहला क्वेश्चन का पहला part, x plus four x plus ten, एक ब्रैकेट में है x प्लस फोर और एक ब्रैकेट में है x प्लस टेन, इसकी वैल्यू निकालनी है। तो अब फॉर्मूला अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया कि एक ब्रैकेट में x प्लस ए और एक ब्रैकेट में x प्लस बी, तो हम एक में फॉर्मूला लिखे दे रहे हैं, तो आप यहां लिखेंगे वी नो दैट, यानी हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि अगर x प्लस ए हो एक ब्रैकेट में और x प्लस बी हो तो इसको क्या लिखेंगे, x square plus in bracket a plus b बाहर x plus a into b, ये आप जानते हैं, ठीक है। अगर इससे इसकी तुलना कर दे तो एक जगह क्या है 4 लिखा हुआ है और b की जगह क्या लिखा है 10 लिखा हुआ है। सो, इसको दोबारा नोट करिए, x प्लस फोर into x plus ten. अब देखिए ए को रख दो फोर, बी को रख दो टेन, यहां रख दो उठा करके, तो ये क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस ब्रैकेट में four plus ten into x plus four into ten. ये ध्यान रखिएगा, अगर यहां ए बी में किसी का साइन बदल जाएगा तो आप उसको माइनस मिलेंगे। अभी हम कोई क्वेश्चन आएगा तो हम बात करेंगे, साथ अगला ही क्वेश्चन इसका है। तो ये क्या हो जाएगा x square plus fourteen x plus forty, ये आपका आंसर हो गया। ये आइडेंटिटी आप दिमाग में रखिएगा, ठीक है। अब जरा सेकेंड पार्ट देखते हैं इसका। सेकेंड पार्ट, ये आइडेंटिटी लिखना है बार बार, इसलिए हम इसको ऐसे लिखा रहने देते हैं। देखिए सेकेंड पार्ट क्या कह रहा है, Second part x plus eight x minus ten, x plus eight x minus ten. इसमें ध्यान रखिएगा x के साथ कोई भी इनटू में नंबर नहीं होना चाहिए, वन होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। अगर इससे कंपेयर करें तो a यहां पर क्या है एट, जरा देखिए ध्यान से, हम दोबारा इसको लिख रहे हैं x प्लस एट और इस, अब आप कहेंगे साहब यहां तो प्लस लिखा हुआ है, चलिए मैं भी प्लस लिख देता हूं। देखिए मैं लिखूंगा x प्लस और ब्रैकेट में क्या लिखूंगा माइनस टेन। अब जरा कंपेयर करिए आप, तो b यहां पर क्या हो गया माइनस टेन हो गया, तो आप यहां पर माइनस टेन रख दो, तो ये क्या बन जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस, देखिए a हो गया एट, फिर साइन है प्लस और b क्या हो गया माइनस टेन, तो इसको माइनस टेन रख दो और ब्रैकेट लगा दो करली, क्योंकि दो स्मॉल ब्रैकेट एक साथ नहीं लगेंगे। प्लस a हो गया आपका एट इंटू और b हो गया आपका माइनस का टेन। समझ में आई बात नहीं आई? फॉर्मूला वही अप्लाई कर रहे हैं। यहां चूंकि प्लस लिखा है तो हमने प्लस के हिसाब से इसको एडजस्ट किया है, तो ये आएगा एक्स स्क्वायर प्लस ये आएगा एट माइनस टेन एक्स और ये माइनस का एट्टी, ये माइनस का टू हो जाएगा, x square minus two x minus का एट्टी। तो ये आपका सेकेंड पार्ट हो गया। पहली खास बात देखिए, यहाँ ये बताया गया है कि यहां x की जगह a होना चाहिए या ये पूरी चीज x होनी चाहिए। ये दूसरी तरीके से समझ लीजिएगा, ये पूरी चीज x लिखी हुई है, दोनों एक सेम टाइप के होने चाहिए, जो यहां वही यहां पर होना चाहिए, ठीक है। जैसे अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, थर्ड पार्ट। इसी में इसलिए हम नोट कर रहे हैं क्योंकि फार्मूला हम नहीं चेंज बार बार लिखना चाहते, इसलिए हम इसमें ही नोट कर रहे हैं। और आप उसको रब करके ना नोट करना कि सोचे उसे रब करके नोट करना है। थर्ड पार्ट कह रहा है three x plus four, three x plus four, अगला है थ्री एक्स माइनस फाइव।
पहले अगर इससे कंपेयर करें तो x की जगह थ्री एक्स लिखा हुआ है, तो जहां भी x लिखेंगे यहां पर वहां क्या लिखेंगे, थ्री एक्स लिखेंगे, पहली बात। दूसरी बात देखिए दोबारा लिखेंगे, ये है थ्री एक्स प्लस फोर। अब चूंकि आप कहेंगे भाई फार्मूले में तो यहां प्लस है, तो ऐसा करिएगा इसमें प्लस लगा दीजिएगा और फाइव को नेगेटिव ऐसे लिख दीजिएगा। और अगर हम इससे तुलना करें तो x is what, x is three x, a यहां पर फोर है और b यहां पर माइनस का फाइव है, रख दो उठा करके यहां पर। यहां क्या लिखा हुआ है, एक्स स्क्वायर, एक्स को क्या लिखना है, थ्री एक्स, तो आएगा थ्री एक्स का square plus a plus b, तो ए क्या हो गया, ए हो गया आपका फोर प्लस बी हो गया माइनस का five plus sorry into x, x यहां पर क्या है, इंटू में आएगा थ्री एक्स, ये डॉट लगा दिया, इंटू लिखा हुआ है, चाहे इंटू को साइन लगा दो, प्लस ए बी, तो ए हो गया फोर इंटू माइनस का फाइव, तो ये क्या हो जाएगा, इसका स्क्वायर करने क्या आएगा नाइन एक्स स्क्वायर प्लस यहां अंदर क्या होगा माइनस वन, बाहर क्या है थ्री एक्स और माइनस का ट्वेंटी, तो आएगा nine x square minus three x minus का ट्वेंटी। है कुछ नहीं, हमने वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दी है, उन्होंने कहा आइडेंटिटी यूज करके आप इसको लगाना है, ठीक है। इसके बाद आता है फोर्थ क्वेश्चन। देखिए फर्स्ट का फोर्थ पार्ट देखिएगा, नॉट फोर्थ क्वेश्चन, फर्स्ट का फोर्थ पार्ट। फार्मूले सब आपके सामने होने चाहिए क्योंकि आपको उन्हीं फार्मूलों से इन्हें लगाना है, ठीक है। देखिए फोर्थ पार्ट क्या कर रहा है, फोर्थ पार्ट लिखा है y square minus three by two, y square minus three by two और अगले ब्रैकेट में y square plus three by two. अब जरा फार्मूला देखिएगा, ये दोनों चीजें सेम है, एक में बीच में साइन प्लस का लगा है और एक में माइनस का लगा हुआ है। तो अभी हम फार्मूला बता चुके हैं, वी नो दैट, हम जानते हैं, क्या जानते हैं, x माइनस वाई एक ब्रैकेट में और x प्लस वाई दूसरे ब्रैकेट में x square minus y square होगा। अगर ध्यान से देखिए कुछ ऐसा ही लिखा है ना, x की जगह वाई स्क्वायर है और y की जगह थ्री बाई टू है, तो यहां लगा दो उठा करके। सो पहले इसको नोट कर लीजिए, y square minus three by two और दूसरे ब्रैकेट में y square plus three by two. Formula क्या है, पहले x का स्क्वायर करेंगे, यानी पहले आप वाई स्क्वायर का स्क्वायर करेंगे और फिर थ्री बाई टू का स्क्वायर करेंगे, तो ये आएगा y to power four minus nine by four. तो ये आपका फोर्थ पार्ट हो गया है। फिफ्थ पार्ट देखिएगा, फिफ्थ को अपने आप करिएगा, a minus b a plus b यही फॉर्मूला है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, फिफ्थ अपने आप करिएगा। अब आप कहेंगे सब बता दीजिए तो ज्यादा अच्छा होगा, काहे को अपना दिमाग लगाएं, तो ये अपना दिमाग लगा ही दीजिए। सेकंड क्वेश्चन देखिएगा, इन्होंने कहा evaluate the following product without multiplying directly, सीधे गुणा किए बिना निम्नलिखित गुणनफलों के मान ज्ञात कीजिए, मल्टीप्लाई डायरेक्ट नहीं करना है आपको, ठीक है। जैसे पहला पार्ट देखिए क्या बता रहा है। पहला पार्ट कह रहा है कि 103 इंटू 107, 103 इंटू 107। अब आप कहेंगे भाई इसको तो हम लिखेंगे 50 प्लस 53, हम लिखेंगे हमारी मर्जी, लिख दो भाई, लेकिन 100 अगर लिखोगे ना, 100 का मल्टीप्लाई करना आसान होता है, तो इसको हम लिखेंगे 100 प्लस 3 एक ब्रैकेट में और दूसरे इंटू है 100 प्लस 7। अब देखिए ये x प्लस ए और x प्लस बी का फॉर्मूला है, तो अगर इसको ध्यान से देखें तो इसको क्या लिखा जाएगा, अभी फॉर्मूला आपने पढ़ा है, वी नो दैट, फॉर्मूला लिख दीजिए उठा करके। क्या बात पढ़ा है आपने कि x plus a into x plus b है, तो इसको क्या लिखेंगे, x square plus a plus b into x plus a b. अगर इसको इससे कंपेयर करें तो x यहां पर 100 है और ये a यहां पर 3 और b यहां पर 7 है, तो लिख दो सो, इसलिए इसको नोट करो दोबारा, 100 प्लस 3 इंटू 100 प्लस 7, इसको क्या लिखा जाएगा, ये आएगा 100 का स्क्वायर प्लस, भाई एक स्क्वायर है ना, फिर a प्लस बी ब्रैकेट में 3 प्लस 7 इंटू एक्स, एक्स क्या है 100 है, प्लस 3 इंटू 7, ये तो लिखा हुआ है। अब 100 का स्क्वायर कितने जीरो आएंगे, 4, 1 2 3 4, प्लस 7 3 10, ये 10 ये होगा और 100 से मल्टीप्लाई 3 जीरो आएंगे, प्लस सात रुके इक्कीस। जोड़ना आपको आना चाहिए, इसका इकाई 1 है, इसका 0 है, इसका 0 है तो 1 आ गया, इसका दहाई 2 है, इसका 0 है, इसका ये 2 आ गया, इसके सैकड़े में है नहीं, ये 0 ये 0 0 आ गया, <coughs> ये 1 ये 0 1 आ गया और ये 1 आएगा, 1 1 0 2 1, ये आपकी वैल्यू आएगी, ठीक है। इसका सेकंड पार्ट देखिएगा, अब फार्मूले हम नहीं लिखेंगे, ये ध्यान रखिएगा, ये सब में नहीं लिखा जाएगा। आगे है 95 इंटू 96, 95 इंटू 96। अब आप कहेंगे साहब हम डायरेक्ट फार्मूला कहीं गुणा कर लें और लिख दें, ऐसा नहीं चलेगा। उन्होंने कहा डायरेक्ट नहीं मल्टीप्लाई करना है, आपको आइडेंटिटी लगानी है। क्यों ऐसा कहा उन्होंने भाई, देखिए 103 को मल्टीप्लाई करना टफ था और 100 को 100 से मल्टीप्लाई करना आसान था, केवल जीरो बढ़ाने थे आपको, और 7 और 3 का मल्टीप्लाई करना आसान था, इसलिए ऐसा कहा गया।
इसको क्या ले सकते हैं, हंड्रेड माइनस फाइव, और इसको क्या ले सकते हैं, हंड्रेड माइनस फोर। अब जरा देखिए ध्यान से, इस, इसी आइडेंटिटी को देखिए यहां पर, इसको लिखेंगे हंड्रेड प्लस माइनस फाइव, क्योंकि हमारी जो आइडेंटिटी है, जो हमारी सर्वसमिका है, उसमें प्लस साइन लगा हुआ है, तो हमको कुछ ऐसा करना पड़ेगा ना कि प्लस के फॉर्म में हो जाए। और इसको लिखेंगे आप हंड्रेड प्लस माइनस फोर। अब यहां पर लगा दीजिए अब आइडेंटिटी, देखिए क्या है, एक्स स्क्वायर बोले तो हंड्रेड का square plus A plus B minus five minus four into X हो गया hundred plus minus five into minus four. यहां पर ए की जगह हमने कर दिया माइनस फाइव और बी को हमने कर दिया माइनस का फोर। ये क्या आ जाएगा, एक दो तीन चार, ये माइनस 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 नाइन, तो माइनस का नाइन हंड्रेड और प्लस का ट्वेंटी, क्योंकि ये माइनस माइनस का जो मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस में आएगी वैल्यू। ये दोनों हंड्रेड प्लस प्लस में है, जोड़ना आपको आता है एक दो तीन चार, और इसमें ट्वेंटी जुड़ेगा तो zero two zero zero one, और इसमें नाइन हंड्रेड माइनस हो जाएगा तो जीरो टू दस में नौ गया एक, यहां बचेगा नौ, तो आएगा ये आपकी नाइन वन टू जीरो, ये आपका कैलकुलेशन आएगा। ठीक है, नेक्स्ट पार्ट अपने आप करेंगे। वन हंड्रेड फोर को हंड्रेड प्लस फोर कर दीजिएगा और इसको हंड्रेड माइनस फोर, देख लीजिएगा थर्ड पार्ट इसी में बता देते हैं। इसमें लिखा one hundred four into ninety six, one hundred four into ninety six. पहले इन्होंने शर्त रख दी है कि आपको डायरेक्ट मल्टीप्लाई नहीं करना है। वन हंड्रेड फोर को क्या लिखेंगे, हंड्रेड प्लस फोर और इंटू हंड्रेड माइनस फोर। अभी हम बता चुके हैं A plus B A minus B, A square minus B square. तो ये क्या आएगा, हंड्रेड का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर। हंड्रेड का स्क्वायर में कितने जीरो होगा, एक दो तीन चार माइनस सिक्सटीन, माइनस कर लीजिए उठा करके, ये कितना आएगा nine nine eight four, nine nine eight four, भाई सोलह कम हो जाएगा इसमें, तो चौरासी सोलह सौ होता है, तो ये वैल्यू आ गई। ये क्वेश्चन नंबर सेकंड हो गया। अब जरा थर्ड क्वेश्चन देखिए। पहला तरीका ये है कि भाई आप वीडियो को बंद कर दीजिए, अपना क्वेश्चन खुद लगाइए और बाद में उससे कंपेयर कर लीजिए। अब आप कहेंगे ठीक है साहब, जो आप अपने आप कह रहे हो लगाइए, वो तो कुछ तो अपने आप करना पड़ेगा आपको, क्योंकि बहुत टेक्निकल चीज हम नहीं छोड़ रहे हैं, इसलिए वो आप अपने आप करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी कह रहा है कि सर्वसमिका का इस्तेमाल करिए और फैक्टराइज करिए इन्हें, लेकिन सर्वसमिका का इस्तेमाल करके। देखिए अब क्वेश्चन सर्च करने पड़ेंगे आपको, ठीक है। थर्ड का फर्स्ट पार्ट देखिए, थर्ड का फर्स्ट पार्ट क्या कह रहा है, nine x square, nine x square plus Six x y, six x y plus y square. देखिए ध्यान से, हमने जो सर्वसमिका बताई है ए प्लस बी का whole square, A minus B का होल स्क्वायर, उसमें A square plus two A B plus B square नहीं बताया, हमने A square plus B square पहले बताया है। तो आप पहले ए स्क्वायर लिख दो, फिर प्लस बी स्क्वायर लिख दो, इसको बाद में कर दो। तो देखिए ये किस चीज का स्क्वायर है, आप कहेंगे ये थ्री एक्स का स्क्वायर है और प्लस वाई का स्क्वायर है। इसको क्या लिख सकते हैं, two into three x into y. अगर मैं कंपेयर करूं तो A square plus B square plus two into A into B लिखा हुआ है, तो ए यहां पर क्या है थ्री एक्स, बी यहां पर क्या है वाई। तो इसे क्या लिख सकते हैं, इसे लिखते हैं थ्री एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर। और होल स्क्वायर का मतलब होता है दो चीजें मल्टीप्लाई में लिखी हुई है साथ साथ, यानी एक ब्रैकेट में थ्री एक्स प्लस वाई और दूसरे ब्रैकेट में दोबारा थ्री एक्स प्लस वाई, ये ये लिखा हुआ है, ठीक है। अब चाहो तो तुलना कर दो, मान लो कि माना थ्री एक्स ए है और वाई बी है, तो ये क्या बन जाएगा। अगर आप इसमें ऐसे नहीं लिखना चाहते हैं, आप कहते हैं भाई इस तरीके से समझ में नहीं आ रहा है, तो हमने कहा ठीक है, हमने यहाँ लेट कर लिया, लेट माने माना, थ्री एक्स को हमने मान लिया ए और वाई को हमने मान लिया बी, तो ये क्या हो गया, ये हो गया A square plus B square plus two into A into B. अब तो ये लिखा है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, नहीं लिखा हुआ है। ए प्लस बी का होल स्क्वायर मतलब ए प्लस बी एक बार और ए प्लस बी दोबारा बार, दो बार लिखा जाएगा ए प्लस बी। और इसके बाद वैल्यू रख दो उठा करके, तो ये क्या हो जाएगा थ्री एक्स प्लस वाई एक ब्रैकेट में और थ्री एक्स प्लस वाई दूसरे ब्रैकेट में। ये चाहे तो आप कर सकते हैं, नहीं भी करते हो तो कोई दिक्कत नहीं, डायरेक्ट आप लिख सकते हैं, ठीक है। इसका सेकेंड पार्ट देखिएगा, बस ये A square plus B square plus two A B बाद में लिख दिया गया और कोई मतलब यहां पर नहीं है। तो बाद है four y square, four y square minus four y plus one. हम A square plus B square इसको बाद में लिखेंगे। देखिए ये किस चीज का स्क्वायर लिखा है, आप कहेंगे टू वाई का स्क्वायर लिखा है, यही तो आएगा four y square plus one को लिखेंगे वन का स्क्वायर माइनस का टू इंटू टू वाई। ध्यान से देखिए ए यहां पर टू वाई है, बी यहां पर वन है, तो ये क्या लिखा है, ये टू वाई माइनस वन का होल स्क्वायर लिखा है। इसको एक ब्रैकेट में टू या टू वाई माइनस वन और दूसरे में फिर यही लिख देंगे, ये दो बार लिखा जाएगा, ठीक है। इसके बाद थर्ड पार्ट देखिए क्या कह रहा है, X square minus y square upon hundred, X square minus y square upon hundred. अब यहां तो दो ही स्टेप हैं, तो टू ए बी वाला फार्मूला तो फेल हो गया। देखिए अगर ध्यान से देखिए ये एक्स स्क्वायर है और ये वाई अपान टेन का स्क्वायर है, A square minus B square. तो अभी हम बता चुके हैं एक ब्रैकेट में x plus y upon ten लिखा जाएगा और एक में x minus y upon ten लिखा जाएगा।
ये आपका थर्ड क्वेश्चन हुआ, ठीक है। अब फोर्थ के बारे में बात करते हैं। फोर्थ भी आपसे यही कहता है कि सर्वसमिका का प्रयोग करके प्रसार कीजिए। आपको फार्मूले लगाने बस और कुछ कहना नहीं चाहते, ठीक है। देखिए फोर्थ क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन का पहला पार्ट देखिए, कह रहे हैं x plus two y plus four z, x plus two y plus four z का होल स्क्वायर। अभी थोड़ी देर पहले हम फार्मूला बता चुके हैं a plus b plus c का होल स्क्वायर, तो आप उस फार्मूले को यहां लिखेंगे। We know that a plus b plus c का whole square is equal to a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a, ये होता है। अगर मैं कंपेयर करूं तो ए यहां पर क्या है, एक्स है, बी यहां पर क्या है, टू वाई है, सी यहां पर क्या है, फोर जेड है। सो रखो वैल्यू जरा, x plus two y plus four z का होल स्क्वायर। अब यहां रख दो उठा करके, ए को क्या रखेंगे, एक्स, तो ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा। बी को रखेंगे टू वाई, तो टू वाई का स्क्वायर करेंगे। सी को रखेंगे फोर जेड, तो फोर जेड का स्क्वायर करेंगे। अब देखिए वैल्यू रखने के बाद कैलकुलेशन गड़बड़ नहीं होना चाहिए, कैलकुलेशन ही मेन है यहां पर। फिर क्या है, टू इंटू ए, ए बोले तो एक्स इंटू बी, बी बोले तो two y plus two b c, two into b क्या है, बी यहां पर टू वाई है, इंटू सी क्या है, सी यहां पर फोर जेड है, फोर जेड है, प्लस टू सी यहां पर क्या है, फोर जेड है, ए यहां पर क्या है, एक्स। तो ये क्या हो जाएगा, x square plus four y square plus sixteen z square, ये दो दूनी चार होगा, प्लस का फोर एक्स वाई प्लस का चार दूनी आठ दो सोलह, सिक्सटीन वाई जेड प्लस का एट जेड एक्स। इस प्रकार से आप वैल्यू रखेंगे, ठीक है। मल्टीप्लाई गड़बड़ नहीं होना चाहिए, ये प्लस मत कर दीजिएगा क्योंकि आप प्लस नहीं हो पाएंगे, अलग अलग स्टेप्स हैं इसलिए जुड़ेंगे नहीं। ये फार्मूले में अगर कोई साइन चेंज होता है, जैसे मैं अगला क्वेश्चन देखता हूं, इसका सेकंड पार्ट फार्मूला ये अप्लाई करेंगे, इसलिए फार्मूला हम इसमें रब नहीं कर रहे हैं।
सेकेंड पार्ट देखिए क्या है। सेकेंड पार्ट कह रहा है two x minus y plus z whole square, two x minus y plus z whole square, इसकी वैल्यू निकालनी है। फॉर्मूला तो ये लिखेंगे हम, यहां साइन नहीं चेंज करेंगे। अब देखिए हमारा जो ये दिया हुआ है इसको क्या लिख सकते हैं, टू एक्स, जो माइनस वाई है ना, ये प्लस करके हम यहां माइनस वाई कर देते हैं और प्लस जेड, और तब हम इसका स्क्वायर लिखते हैं। अगर हम इसको कंपेयर करें, इसकी तुलना करें, तो आपको क्या दिख रहा है, आप कहेंगे यहां पर x की ए की जगह क्या है टू एक्स, बी की जगह है माइनस का वाई, माइनस का वाई, और सी की जगह है जेड। रख दो यहां उठा करके, क्या है ए स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब टू एक्स का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर मतलब माइनस वाई का स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर मतलब z square plus two a b. तो टू इंटू ए हो गया आपका टू एक्स, बी हो गया आपका माइनस का वाई। चूंकि माइनस का वाई लिखना है तो ब्रैकेट में करना पड़ेगा, अगर आप ब्रैकेट नहीं लगाते हैं तो माइनस हो जाएगा, वो घट जाएगा, माइनस सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। Plus two b c, plus two b हो गया माइनस का वाई और सी हो गया यहां पर z, plus two c a, c हो गया आपका जेड और ए हो गया आपका टू एक्स, ये टू एक्स है, जेड नहीं है। तो इसको खोलेंगे तो क्या आएगा, ये आएगा फोर एक्स स्क्वायर। क्योंकि माइनस का स्क्वायर करने पर संख्या प्लस आती है तो ये प्लस का वाई स्क्वायर होगा, प्लस का जेड स्क्वायर होगा, ये माइनस है ये प्लस है तो माइनस में वैल्यू आएगी दो दूनी चार, फोर एक्स वाई आएगा। ये माइनस है ये प्लस है तो माइनस आएगा, टू वाई जेड आएगा और प्लस का फोर एक्स जेड आएगा। तो ये वैल्यू हम यूज करेंगे। फॉर्मूला ये होगा, साइन हम यहां पर बदल देंगे। तो ये आपका सेकेंड पार्ट है, थर्ड अपने आप करिएगा। फोर्थ में जैसे दो निगेटिव दे दिए इन्होंने, तो कोई बात नहीं, दो निगेटिव है तो दो निगेटिव यूज कर लीजिए। देखिए नेक्स्ट थर्ड पार्ट अपने आप करिएगा। हम फोर्थ पार्ट के बारे में बात करने जा रहे हैं। देखिए फोर्थ पार्ट, फोर्थ में क्या है आपका three a minus seven b, so three a minus seven b minus c का होल स्क्वायर। देखिए अब आप कहेंगे साहब यहां तो पॉजिटिव साइन है, तो हम क्या लिखेंगे, थ्री ए प्लस यहां का माइनस का सेवन बी कर देंगे और प्लस यहां माइनस सी कर देंगे। जरा इससे कंपेयर करिए, तुलना करिए। ए यहां पर क्या है थ्री ए, बी यहां पर क्या है माइनस सेवन बी, सी यहां पर क्या है माइनस का सी। रख दो यहां उठा करके, क्या फॉर्मूला है ए स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब थ्री ए का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर मतलब माइनस सेवन बी का स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर मतलब माइनस सी का square plus two a b. तो टू इंटू ए यहां पर क्या है थ्री ए, इंटू बी यहां पर क्या है, माइनस का सेवन बी, माइनस का seven b plus two b c, two b यहां क्या है, माइनस का सेवन बी, सी यहां है माइनस का c plus two c a, two c है माइनस का सी और ए है आपका थ्री ए। तो ये क्या आएगा, नाइन ए स्क्वायर प्लस, अब देखिए माइनस का स्क्वायर करने पर पॉजिटिव वैल्यू आती है, तो प्लस का forty nine b square plus का सी स्क्वायर। देखो ये माइनस का है, ये प्लस का है, तो माइनस आएगा, दो तीन तीन दूनी छह, सत्संग बयालीस, सात के इक्कीस दूनी बयालीस, तो ये फोर्टी टू ए बी होगा। भाई नंबर नंबर का मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये माइनस का साइन है, ये माइनस का साइन है, माइनस माइनस प्लस होता है तो प्लस में आएगी वैल्यू, सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन बी सी आएगा। ये माइनस का ये प्लस का है तो माइनस में वैल्यू आएगी, तीन दूनी सिक्स ए सी होगा। तो ये आपका साइन मिस्टेक मत करिएगा, क्योंकि अलजेब्रा के लिए कहा जाता है। अच्छा इस क्वेश्चन को यहां नोट कर लीजिएगा, three a minus seven b minus c का होल स्क्वायर, इसकी वैल्यू निकाली थी, ये फॉर्मूला हमने अप्लाई किया फोर्थ। फिफ्थ पार्ट अपने आप करिएगा। सिक्स पार्ट वैसे तो कोई दिक्कत नहीं है, अपान में लिखा हुआ है थोड़ा सा, इसलिए मैं इसको बता देता हूं। सिक्स पार्ट देखिए क्या कह रहा है, फॉर्मूला यही बार बार अप्लाई करना है, इसलिए हम फार्मूला इसको रब नहीं कर रहे हैं। हर क्वेश्चन को लगाने के बाद आप फार्मूला जो लिखेंगे भले दस बार लिखना पड़े, ठीक है। वन बाई फोर ए ये आपका है six part, one by four a minus one by two b plus one का होल स्क्वायर, ये आइडेंटिटी यूज करनी है। वन बाई फोर ए मतलब ए अपान फोर लिखा है, ये माइनस में है, तो देखिए जब फॉर्मूला अप्लाई करेंगे तो यहां लिखेंगे ए बाई फोर प्लस लगाएंगे, इसको लिखेंगे माइनस बी बाई टू और प्लस वन का होल स्क्वायर, क्योंकि आपको जो कंपेयर करना है ना वो प्लस से तुलना करनी है। तो ए आपका ए बाई फोर हो जाएगा, बी आपका बी बाई टू हो जाएगा। लगा दीजिए यहां पर क्या होगा, ए स्क्वायर यानी ए बाई फोर का whole square plus minus b by two का होल स्क्वायर प्लस वन का square plus two a b. तो टू ए क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा आपका ए बाई फोर और बी क्या हो जाएगा माइनस बी बाई टू। जहां भी निगेटिव बीच में आ जाए उसको ब्रैकेट में लिखिएगा minus b by two. Two a b हो गया two b c, two b क्या हो गया minus b by two, c हो गया one plus two c a, two c हो गया वन, ए हो गया ए बाई फोर। बस कैलकुलेट कर लो तो ये क्या हो जाएगा, a square by sixteen plus b square by four plus one. यहां देखिए ये टू से टू कट जाएगा, माइनस आएगा minus a b by four यहाँ इस टू से टू कट जाएगा तो माइनस का बी और प्लस का टू से टू कट जाएगा ए बाई टू। तो इस प्रकार से इसको कैलकुलेट करेंगे। ये चार क्वेश्चंस हैं। ये एक साइज चूंकि बड़ी है, बहुत सारे आइडेंटिटीज हैं, एक साथ लगाने का मतलब आप जानते हैं कि आप बहुत मेहनत से क्वेश्चन लगाते हैं, इसलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चंस हैं in the next video. Okay, thank you.